Hello everyone, welcome to CUBE EDUCATION। और बच्चों, हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं 11th क्लास का फर्स्ट टर्म का syllabus. अभी इसे जस्ट पहले मैंने अभी एक नाइन्थ क्लास का syllabus अपलोड करा था, उसमें मैंने 11th क्लास की वीडियो भी बनाई थी, बट उसमें आ, कुछ ऑडियो के कारण, मतलब ऑडियो मतलब उसमें क्लियर नहीं आई थी जब मैंने 11th की वीडियो रिकॉर्ड करी थी। तो उसमें जब मैं 11th के syllabus का डिस्कस कर रहा था तो उसमें क्या हुआ, उनकी ऑडियो क्लियर नहीं आ पाई, कुछ माइक में प्रॉब्लम आ गई थी, तो इसलिए मुझे अलग से 11th का ये फर्स्ट टर्म का syllabus डिस्कस करना पड़ रहा है। ठीक है, तो इससे पहले मैंने जो वीडियो अपलोड करी थी बेटा, उसमें खाली नाइन्थ क्लास के जो फर्स्ट टर्म का syllabus है, marking scheme है, वो आपको उस वीडियो में मिल जाएगी। और इस वीडियो में मैंने खाली 11th क्लास का जो है बेटा, 11th क्लास का किसका, मैथमेटिक्स का, ठीक है, इसमें हमने मैथमेटिक्स का 11th क्लास का क्या डिस्कस करा है, फर्स्ट टर्म का syllabus हम डिस्कस करेंगे। ठीक है बच्चों, तो मैंने उसमें बताया था बेटा आपका जो कोड है वो है 041 और ये बेटा 21-22 का फर्स्ट टर्म का syllabus है, क्योंकि आपका ये टर्म वाइज syllabus बट गया है, फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म। तो फर्स्ट टर्म में कुछ चैप्टर आएँगे और कुछ चैप्टर सेकंड टर्म में आएँगे। तो जो चैप्टर फर्स्ट टर्म में आ रहे हैं और उसमें कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का है, हम इस वीडियो में वो डिस्कस करेंगे। तो बेटा देखो, यहाँ पे आप देखोगे ये यूनिट्स दे रखी हैं और यूनिट्स के आगे इनकी marking scheme है। आपका जो पूरा पेपर है बेटा वो 40 मार्क्स का होगा और ये 90 मिनट मतलब 1 आवर 30 मिनट आपको मिलेंगे एग्जाम में 40 क्वेश्चन करने के लिए मैथ्स के पेपर में। तो बेटा यूनिट वाइज देखते हैं। आपका जो यूनिट 1 है बेटा ये है सेट्स एंड फंक्शन, ये है आपका 11 मार्क्स का होगा। आपका सेकंड यूनिट है एल्जेब्रा, जो आपका एल्जेब्रा है वो आपकी 13 मार्क्स की है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री बेटा आपकी 6 मार्क्स की है। कैलकुलस जो आपका यूनिट 4 है ये आपका 4 मार्क्स का है। स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी ये आपकी 6 मार्क्स की है। टोटल आपका एग्जाम पेपर कितने मार्क्स का होगा, 40 मार्क्स का होगा, जो एमसीक्यू टाइप होगा। इसके बाद बेटा आपका इंटरनल असेसमेंट है बेटा 10 मार्क्स की इंटरनल असेसमेंट है। टोटल मिला के आपको फर्स्ट टर्म में 50 मार्क्स में से एग्जाम मिलेंगे, जो 50 मार्क्स में से आपको मार्क्स मिलेंगे, ठीक है, फर्स्ट टर्म में। तो अब देखते हैं बेटा यूनिट वाइज देखते हैं और इसमें आपका इंटरनल असेसमेंट में क्या क्या काउंट होगा। देखो अगर आप देखोगे ये आपका इंटरनल असेसमेंट के मार्क्स है, तो बेटा 5 मार्क्स आपके लगेंगे पीरियोडिक टेस्ट के। तो जो भी आपके स्कूल में अभी पीरियोडिक टेस्ट हो रहे हैं, ऑनलाइन हो रहे हो या ऑफलाइन हो रही हो, बेटा सारे अटैम्प्ट करना, उसके 5 मार्क्स के हैं। और आपकी फिर मैथ की एक एक्टिविटी फाइल बनती है, उसमें आपको 5 मार्क्स मिलेंगे, प्लस वाइवा भी होगा, जब एक्टिविटी फाइल सबमिट करोगे तो वाइवा होगा। तो ये हो जाएँगे आपके 10 मार्क्स। तो मैंने बताया था 40 मार्क्स का एग्जाम आएगा, 10 मार्क्स की आपकी फाइल के इंटरनल असेसमेंट के लगेंगे, टोटल पेपर हो जाएगा आपका 50 मार्क्स का। इसमें से आपको फर्स्ट टर्म में मार्क्स मिलेंगे। ये 11th क्लास के बच्चों के लिए है। अब बेटा यूनिट वाइज देखते हैं। देखो अगर आप यूनिट देखोगे तो बेटा ये है आपका sets and function, first unit थी। और अगर आपने नोटिस करा हो बेटा फर्स्ट यूनिट कितने मार्क्स की थी, 11 मार्क्स की। कितने मार्क्स की, 11 मार्क्स की। तो ये बेटा 11 मार्क्स का चैप्टर है आपका। फर्स्ट यूनिट कितने मार्क्स का, 11 मार्क्स का। इसमें सेट्स पहला चैप्टर आएगा।
और आपका सेकंड चैप्टर आएगा रिलेशन एंड फ़ंक्शन तो ये दोनों चैप्टर मिला के आपके इलेवन मार्क्स के हो जाएँगे। बेटा सेकंड यूनिट है आपकी एल्जेब्रा ये आपकी थर्टीन मार्क्स की आएगी। कितनी मार्क्स की आएगी बेटा? थर्टीन मार्क्स की आएगी। और इसमें आपकी कॉम्प्लेक्स नंबर है और आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये चैप्टर का नाम है आपका complex number and quadratic equation ये चैप्टर नंबर फाइव है और chapter number nine sequence and series बेटा ये दोनों चैप्टर मिला के आपके आएँगे थर्टीन मार्क्स के। तो अगली यूनिट बेटा क्या थी आपकी? अगली यूनिट थी आपकी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री बेटा अगर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री देखोगे, ये आपकी सिक्स मार्क्स की, कितनी मार्क्स की है? सिक्स मार्क्स की है। और इसमें से खाली एक ही चैप्टर आएगा chapter number ten straight line तो आपको यूनिट थ्री है जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है, इसमें एक ही चैप्टर करना है स्ट्रेट लाइन जो कि सिक्स मार्क्स का है। अब बेटा कैलकुलस की बात करते हैं। कैलकुलस है बेटा यूनिट फोर इसके अंदर आएगी लिमिट्स चैप्टर का नाम है लिमिट्स एंड डिफरेंशिएशन या डेरिवेटिव हम सिंपल बोल देते हैं लिमिट एंड डेरिवेटिव तो ये डेरिवेटिव भी है इसमें। तो बट फ़र्स्ट टर्म में खाली लिमिट आएगी सेकंड टर्म में आपकी डेरिवेटिव तो मतलब अगर आपका थर्टीन पॉइंट वन है, वो लिमिट है पूरी तो वो इसमें आ जाएगी थर्टीन पॉइंट टू आपकी सेकंड टर्म में आएगी। तो ये अभी आपको नहीं करना और मिसलिनियस भी है, वो भी नहीं करनी। तो वो आपको फ़र्स्ट टर्म में नहीं आएगा, खाली लिमिट आएगी। बेटा ये फोर मार्क्स का चैप्टर है आपका यूनिट फोर। आगे देखोगे बेटा यूनिट कौन सी थी? आपकी स्टैटिस्टिक्स स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी बेटा ये सिक्स मार्क्स की है, ये आपकी कितनी मार्क्स की है? सिक्स तो ये हो जाएगी आपकी सिक्स मार्क्स का यूनिट है, ये हो जाएगा सिक्स मार्क्स का। चैप्टर कौन सा है? फिफ्टीन चैप्टर कौन सा है? फिफ्टीन फिफ्टीन चैप्टर स्टैटिस्टिक्स इसमें सिक्स मार्क्स का चैप्टर आएँगे। तो बेटा अब देखो इसमें अगर आप देखोगे टर्म फ़र्स्ट में, अगर आप टर्म वन की बात करो, टर्म वन में बेटा आपके पहला चैप्टर आने वाला है, दूसरा आएगा, पांचवा आएगा, फिर नाइन्थ आ जाएगा, फिर आपका टेंथ आ जाएगा, फिर थर्टीन आ जाएगा, फिर फिफ्टीन। टोटल मिला के बेटा चैप्टर नंबर कितने? टोटल मिला के चैप्टर सेवन चैप्टर आएँगे। टोटल मिला कितने चैप्टर आएँगे? सेवन चैप्टर के आएँगे। कितने मार्क्स का होगा? फोर्टी मार्क्स का होगा एग्ज़ाम। कितने घंटे का होगा बेटा? डेढ़ घंटे का होगा। ठीक है? तो ये बच्चों जो इलेवंथ क्लास के स्टूडेंट हैं, जो इस, जिन्होंने इस बार मैथ्स चूज़ करी है, या तो वो कॉमर्स विद मैथ के होंगे या वो पीसीएम के स्टूडेंट होंगे, तो वो अपने इस marking scheme को नोट कर लें और अपनी जो प्रैक्टिस है वो इसके अकॉर्डिंग करें कि किस चैप्टर में से कितने मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले हैं। और बच्चों कुछ चैप्टर डिलीट भी हैं तो वो अभी करने नहीं है आपको, इसमें जो चैप्टर दिए हैं खाली वही करने हैं और हर चैप्टर में से कुछ ना कुछ टॉपिक डिलीट है। तो मैं एक वीडियो लाऊँगा, पर्टिकुलर वीडियो, जिसमें मैं बता दूँगा कि इस चैप्टर में से ये वाली एक्सरसाइज करनी है और ये एक्सरसाइज नहीं करनी है और ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, ये क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करने हैं। ठीक है बच्चों, तो आपको क्या करना है, ये सब नोट कर लेना है और जो भी आपके इलेवेंथ क्लास के जो भी फ्रेंड्स होंगे उनके साथ ये वीडियो शेयर कर देना, जिससे उनको इसके बारे में आपको नॉलेज हो जाएगी किस चैप्टर में से क्या आने वाला है। और ये इस बार ये जो syllabus डिवाइड हुआ है फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म में, तो फर्स्ट टर्म में जो चैप्टर आएगा वो सेकंड टर्म में नहीं आएगा। ठीक है, तो ये आप वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और आप इन्हें इसे अपनी कॉपी में नोट कर लेना। ठीक है बच्चों, तो ये एक छोटी सी वीडियो थी जिसमें आपको मैंने आपके फर्स्ट टर्म का syllabus और आपकी marking scheme बताई कि कौन कौन चैप्टर आ रहे हैं और कितने मार्क्स का आ रहा है। ठीक है, तो मिलते हैं बच्चों अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।